हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर के दिमाग में ये डाउट हमेशा चलता रहता है। सो चलिए फाइनली वो वीडियो आप लोगों को मिल चुका है, इसके बाद आप लोगों को ये डाउट नहीं सताएगा। सो कौन सा डाउट? सो दोस्तों, यहाँ पे प्रमोटर से रिलेटेड एक बहुत बड़ा डाउट है बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर के दिमाग में, या फिर हम कह सकते हैं बड़े इन्वेस्टर के भी दिमाग में। कौन सा वाला doubt? So promoter holding is equal to zero. तो सर ये अच्छी बात है या फिर बुरी बात है, एंड ऐसे कंपनीज को सर्च कैसे करें? सो दोस्तों, यहाँ पे हम लोग इसी वीडियो में सिर्फ, सिर्फ इस एक टॉपिक की बात करने वाले हैं। Promoter Holding अगर zero रहेगी तो पॉइंट नंबर वन, इसके डिसएडवांटेज क्या है। ऐसे शेयर में अगर आप जाते हो, डिसएडवांटेज बोलने से अच्छा रिस्क क्या है, हम उसकी बात करेंगे। ऐसे कंपनी के शेयर्स में अगर आप जाते हो तो एडवांटेज क्या है वो भी हम लोग जानेंगे। एंड थर्ड पॉइंट कि ऐसे कंपनी को हम लोग आइडेंटिफाई कैसे करें। कुछ कंपनीज के नाम हम लोग को पॉपुलरली पता है, बट बाकी मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, नब्बे से ज़्यादा कंपनीज है दोस्तों, यस नाइन्टी प्लस कंपनीज जहाँ पे Promoter Holding zero है। सो वो भी कैसे ढूंढते हैं वो भी मैं आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाने वाला हूँ। तो चलिए इस दमदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हर हफ्ते आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सीखने के लिए यहाँ पे मिल जाएंगे। सो ऑलरेडी इंडेक्स मैंने आप लोगों को बता दिया, तो एक एक पॉइंट को पकड़ेंगे और वीडियो को क्लोज कर देंगे। तो point number one, point number one किससे रिलेटेड था कि Promoter Holding अगर सर zero है तो इसमें नुकसान क्या है। तो चलिए उसके ऊपर अभी हम लोग आ जाते हैं। बेसिकली मोटा मोटी तीन नुकसान हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले चलो एक काम कर लेते हैं, वीडियो ये स्टार्ट कर रहे हैं ना हम लोग, दिमाग से एक बात निकाल दो कि Promoter Holding zero है मतलब हम लोग बर्बाद ही हो जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा होता ना तो इतने बड़े बड़े कंपनीज नहीं बनते, राइट। आपको पता है ICICI bank promoter holding zero है, Indian energy exchange promoter holding zero है, Larsen and Toubro promoter holding zero है। तो ये पहले दिमाग से निकाल दो कि Promoter Holding zero है मतलब बैंडी बजने वाली, बिल्कुल भी नहीं, राइट। बट यस, कुछ चीज़ के एडवांटेज होते हैं, कुछ चीज़ के डिसएडवांटेज होते हैं। तो इसके साथ आपको डील करना जम रहा है क्या, तो आप आगे बढ़ सकते हो, राइट। तो चलिए अभी आ जाते हैं डिसएडवांटेज। Promoter Holding अगर zero है तो क्या-क्या डिसएडवांटेज रह सकता है। देखिए, एवरी टाइम that company के ऊपर एक खतरा रहेगा। कौन सा खतरा? टेक ओवर का खतरा। कोई भी आके, यस दोस्तों, ऐसे कंपनी को खरीद सकता है, कभी भी खरीद सकता है। मतलब चलो मैं इस पॉइंट को थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि देखिए, अ, Promoter Holding zero है मतलब किसी ए के पास कुछ शेयर रहेंगे, बी के पास रहेंगे, सी के पास रहेंगे, डी के पास रहेंगे, ई के पास रहेंगे, X Y Z shares distributed है, राइट। एंड यहाँ पे अगर पकड़ लीजिए कि, अ, इसके पास शेयर है, इसके पास है बड़ा क्वांटिटी है, इसके पास एक बड़ा क्वांटिटी है एंड इसके पास बड़ा क्वांटिटी है। अगर ये चार अगर मिल गए तो दोस्तों ये कंपनी इनकी हो सकती है, इनके हो सकते हैं, मतलब इन चारों लोगों को एक साथ आके डिसीजन लेना पड़ेगा। देखिए हमारे पास यहाँ पे बीस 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 परसेंट है, बीस परसेंट से तो ताकत तो नहीं आएगी, बट अगर हम लोग चार लोग अगर मुट्ठी बन जाती है हमारी, साठ परसेंट हमारा हो गया एंड फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा फिफ्टी वन परसेंट चाहिए किसी भी कंपनी पे मालकाना हक आ, मतलब क्लेम करने के लिए, तो ऐसी कंपनी दोस्तों जहाँ पे प्रमोटर zero रहता है, ये रिस्क हमेशा सताता है कि ऐसे कोई भी अलग-अलग ग्रुप्स जिनके पास ये शेयर्स ऐसे फैले हुए, वो कभी भी अपनी मुट्ठी बनाकर क्या कर सकते हैं, उस कंपनी को खरीद सकते हैं। सो ये खतरा हमेशा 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 बना रहता है, ये बात आप लोगों को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। देन दोस्तों अगर हम लोग सेकंड पॉइंट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि Promoter Holding अगर zero रहेगी तो आपको पता है यहाँ पे कि कभी-कभी जो डिसीजंस लिए जाते हैं जनरल मीटिंग में, बोर्ड मीटिंग में तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स डिसीजन लेते हैं, जनरल मीटिंग में शेयर होल्डर्स वोट डालकर डिसीजन लेते हैं। सो कभी-कभी कुछ चीज़ों से रिलेटेड हम लोग को डिले होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ईजिली यहाँ पे मतलब वोट्स एक ही टूवर्ड्स जाते हुए देखने को नहीं मिल जाते एंड थोड़ा सा डिले हो जाता है। सो ये एक प्रॉब्लम कभी-कभी हम लोग को देखने को मिल जाती है, यूजुअली नहीं होती है। मैं अगेन कहना चाहूँगा अगर आप 100 में से बोलोगे तो हार्डली 2% मतलब आप ऐसा बोल सकते हो यहाँ पे 98 टाइम्स तो मतलब नॉर्मली चल जाता है, बट फिर भी कभी-कभी क्या हो जाता है, यस डिसीजन डिले होने के चांसेस यहाँ पे रहते हैं। एंड थर्ड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें डिसएडवांटेज, जहाँ पे Promoter Holding zero है, यस ऐसे कंपनी में रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है, राइट। मैंने अगेन कहना चाहूँगा बर्बाद कंपनी नहीं है, रिस्क ज़्यादा रहेगा as compare to those companies जिसमें भाई प्रमोटर है। अगर मैं आप लोगों को सारे पैरामीटर्स हटा देता हूँ, कोई भी पैरामीटर नहीं देखने, सिर्फ आपको यही ऑप्शन देता है, एक कंपनी ए है एक बी है, एंड सिर्फ इतना बताता हूँ कि इस कंपनी में 55% प्रमोटर है, इस कंपनी में 0% प्रमोटर है, सिर्फ इतना ही डेटा, तो आप कौन सी कंपनी चुनना पसंद करोगे? ऑब्वियसली 55%। क्यों ऐसा? क्योंकि इस कंपनी में जो मतलब प्रमोटर की अगर हम लोग बात करें 55% स्टेक उनके पास है, तो वो बहुत ही सोच समझ कर डिसीजन लेंगे। कल अगर कंपनी का कुछ भला बुरा हुआ तो ठीक है, शेयर होल्डर हमारा भी नुकसान होगा, बट सबसे ज़्यादा नुकसान तो इस मिस्टर ए का हो सकता है, क्योंकि 55% तो शेयर इन्हीं के पास है। तो बाय डिफॉल्ट अगर सिर्फ इसी चीज़ को अगर हम लोग पकड़ ले तो यहाँ पे zero promoter holding के हिसाब से हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि यस ये कंपनियां थोड़ी सी रिस्की होती है। बस इतने ही डिसएडवांटेज है। मैं अगेन कहना चाहूँगा इसका अर्थ ये नहीं कि ये कंपनियां zero बर्बाद हो गई, खत्म हो गई, बिल्कुल भी नहीं। क्या आप इन रिस्क के साथ आगे बढ़ना पसंद करोगे? अगर इस सवाल का जवाब हाँ है, अगर आपको कोई कंपनी का बिजनेस अच्छा लगता है देन डेफिनेटली वाई नॉट, आप आगे यहाँ पे चाहो तो बढ़ सकते हो। देन दोस्तों सेकंड पॉइंट के ऊपर आना चाहूँगा, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा अगर अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। कोई क्लासेस लगाने की आप लोगों को जरूरत नहीं है। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, लिंक प्रॉपरली आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों को ये सारे वीडियोस प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अभी वापस वीडियो के ऊपर आ जाते हैं। Point number two, point number two किससे रिलेटेड था? यस, Promoter Holding अगर यहाँ पे zero रहेगी तो डिसएडवांटेज तो देख लिया, अभी इसके एडवांटेज भी तो रहेंगे। यस डेफिनेटली एडवांटेज है। तो चलिए आ जाते हैं क्या एडवांटेज है। सबसे पहले ऐसे कंपनी को प्रोफेशनली मैनेज कंपनी बोला जाता है, आप लोगों ने सुना होगा। एंड जब प्रोफेशनली उस कंपनी को मैनेज किया जाता है तो बहुत ही अच्छी तरीके से उनका बिजनेस रन यहाँ पे किया जाता है। ये एक बहुत अच्छा एडवांटेज देखने को मिल जाता है। आप लोगों ने देखे होंगे मैनेजमेंट में बहुत ही अच्छे अच्छे लोग देखने को मिल जाते हैं। पॉइंट नंबर टू, नो पहचान वहचान। मतलब देखिए, आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ कंपनीज जहाँ पे Promoter Holding अच्छा खासा है, पचास साठ सत्तर परसेंट है फॉर एग्जाम्पल, राइट। वहाँ पे वो क्या कर लेते हैं कि अपने कोई तो मतलब पहचान वाले को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में या फिर आप बोल सकते हैं टॉप मैनेजमेंट में यहाँ पे बिठा लेते हैं, राइट। किसी को भी बैठा सकते हैं, मतलब अगर एक कोई प्रमोटर है जिसके पास लेट से 70% शेयर है, राइट, एंड वो क्या कर लेता है, अरे मेरा स्कूल का दोस्त है, उसके बेटे को यहाँ पे उन्होंने क्या कर लिया, मैनेजमेंट में बैठा दिया। तो दोस्तों जहाँ पे promoter holding zero रहता है ना, यहाँ पे ऐसा पहचान वहचान कोई चीज़ नहीं चलती है, राइट। प्योर आप लोगों में अगर मतलब बोलते हैं ना क्वालिटी रहेगी तो ही आप यहाँ पे टॉप मैनेजमेंट में यहाँ पे आओगे। ये एक बहुत ही अच्छी बात रहती है, प्रॉपरली वोटिंग होता है यहाँ पे, क्योंकि Promoter Holding तो zero है, एक पर्सन के पास ऐसा पूरा या फिर एक फैमिली के पास पूरा ऐसा कंट्रोल नहीं है। तो बहुत ही अच्छी तरीके से जो डिजर्विंग होता है यूजुअली हम लोग को उसके फेवर में वो वोट्स जाते हुए देखने को मिल जाते हैं एंड वो प्रॉपरली टॉप मैनेजमेंट में वो व्यक्ति आते हुए देखने को मिल जाता है। इसीलिए जैसे मैंने कहा ना कि ये professional, highly professionally manage companies यहाँ पे बोली जाती है। एंड थर्ड अगर हम लोग बात करें एडवांटेज क्या है कि जहाँ पे Promoter Holding zero रहती है ना, वहाँ छोटे शेयर होल्डर्स है ना, उनके वोट्स की इज्जत होती है। वोट्स की इज्जत होती है मतलब देखिए जहाँ पे Promoter Holding 50% से ज़्यादा है, 60 70 80, मतलब आप पकड़ लेना कि ज़्यादा है Promoter Holding, वहाँ पे आप वोट करो या ना करो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट। क्यों? क्योंकि एक व्यक्ति के पास 60% ताकत है, वो जो चाहे वो, वो अपने मन मर्जी के हिसाब से यहाँ पे चीज़ों को कर सकता है। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ तो रिलायंस का। अभी रिलायंस के मैक्सिमम शेयर्स किसके पास है? रिलायंस मुकेश अंबानी के पास है, उन्हीं के फैमिली के पास है। सो आप कोई भी अगर डिसीजन यहाँ पे जनरल मीटिंग में होता है, बोर्ड, बोर्ड मीटिंग में होता है, उसके बाद वो जनरल मीटिंग में आ जाता है बड़ा फैसला, एंड अगर आप यहाँ पे, अ, मुकेश अंबानी के डिसीजन से सहमत नहीं हो, फॉर एग्जाम्पल, क्या, क्या फ़ायदा है? क्या आप उन, कुछ कर सकते हो? कुछ भी नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम शेयर उन्हीं के पास है। सो ये एक एडवांटेज भी होता है जहाँ पे zero promoter holding होती है दोस्तों, वहाँ पे छोटे-छोटे बाकी भी शेयर होल्डर रहते हैं ना, वो भी वोट्स यहाँ पे देंगे ना, एंड उनका जो डिसीजन रहता है वो प्रॉपरली मतलब काउंट होता है, राइट, क्योंकि एक के पास यहाँ पे कोई ऐसा कंट्रोलिंग स्टेक नहीं है। तो ये एक एडवांटेज हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। सो दोस्तों डिसएडवांटेज भी मैंने बता दिए, एडवांटेज भी मैंने आप लोगों को बता दिए। तो चलिए अभी आ जाते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना, बहुत सारे लोग लाइक करने के लिए भूल जाते हैं। सो आपके लाइक करने के कारण थोड़ा सा मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। तो चलिए आ जाते हैं आखिरी तीसरे पॉइंट के ऊपर, कौन सा, कि ऐसे कंपनीज को ढूंढे कैसे। 3-4 कंपनीज के नाम ही हम लोगों को पता है, आपने तो कहा 90 प्लस कंपनीज है, कैसे ढूंढे। तो चलिए दोस्तों ये स्टेप्स फॉलो करो। स्टेप नंबर 1, गूगल ओपन करना है। स्टेप नंबर 2, गूगल में सर्च करना है यहाँ पे स्क्रीनर करके। मैं पहले ही बता दूं ये कोई स्पॉन्सरर वीडियो नहीं है यहाँ पे, तो ये भी बात आप लोगों को पता होनी चाहिए। क्या टाइप करना है, स्क्रीनर करके, स्पेलिंग भी आप लोग देख सकते हो। जैसे ही टाइप करोगे, इंटर करोगे तो ये देखिए W W W dot screener dot in, ये वेबसाइट का लिंक आपको पहले ही देखने को मिलेगा। इसको आप लोग ओपन यहाँ पे कर सकते हो। जैसे आप ओपन करोगे, ये देखिए स्क्रीनर वेबसाइट के ऊपर आ गए, तो यहाँ पे आप लोगों को लॉगिन का ऑप्शन पूछेंगे। सो आप फ्री ऑफ कॉस्ट से यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो अगर आप चाहो तो। जैसे मैंने कहा ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, बट अगर आप चाहो तो यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
लॉगिंग हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं टूल करके ऑप्शन आएगा, उसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे टूल के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने एक दो तीन चार ऐसे ऑप्शन आएंगे, उसमें से पहला वाला ही ऑप्शन सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हो क्रिएट अ स्टॉक स्क्रीन, इसके ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक यहाँ पे एक बॉक्स नज़र यहाँ पे आ जाएगा। इस बॉक्स के अंदर आप लोगों को यहाँ पे ये टाइप करना है। क्या टाइप करना है? क्वेरी टाइप करनी होती है। उसमें टाइप करना है promoter holding is equal to zero. Yes, ये लिखना है अंदर। ये लिखने के बाद ये देखिए ऐसा नज़र आएगा। क्या लिखा है यहाँ पे? Promoter holding is equal to zero. And उसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा है, run the query, right, run this query. So इसके ऊपर आप लोग एंटर करोगे तो आप लोगों को यहाँ पे जितने भी कंपनीज है यहाँ पे स्क्रीनर वेबसाइट के ऊपर आप लोगों को सारे कंपनीज मिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे फिलहाल कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ कंपनीज है, पर यहाँ पे आप देख सकते हैं 93 कंपनीज टोटल रिजल्ट सामने आया। अभी ये पूरी लिस्ट आप लोग देख सकते हो, नीचे तक आप लोगों को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे आखिरी कॉलम देखिए जहाँ पे मैंने लाल अक्षर में हाईलाइट किया, क्या लिखा है, promoter holding zero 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 zero. So ये देखिए ये है कंपनियां दोस्तों जिनको आप लोग चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। अभी इनको आप लोगों को चाहे तो आप लोग इनको क्या कर सकते हो, यहाँ पे फिल्टर कर सकते हो कि आपको कंपनी किस चीज़ से चाहिए, कि maximum share price, lower share price चाहिए तो करंट मार्केट प्राइस उसके ऊपर क्लिक कर लेना। एक बार क्लिक करोगे तो मैक्सिमम आएगा, एक बार वापस क्लिक करोगे तो लोअर लेवल पे आएगा। तो आपको मिलेगा कि जीरो promoter holding वाली शेयर प्राइस के हिसाब से सबसे महंगी कौन सी है, सबसे सस्ती कौन सी है, उसके हिसाब से आप लोग चेक कर सकते हो। या फिर हम लोग बढ़िया चीज़ क्या करते हैं यहाँ पे, यस, मार्केट कैप के हिसाब से। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, मार्केट कैप के हिसाब से टॉप फाइव ऐसी कौन सी कंपनीज है जिनके प्रमोटर मतलब बिल्कुल भी zero है, मतलब है ही नहीं कोई। तो देखिए यहाँ पे मैंने promoter holding ऑलरेडी zero यहाँ पे था, सिर्फ यहाँ पे मैंने मार्केट कैप के ऊपर क्लिक किया तो ये देखिए ये पांच कंपनीज आ गई। इसमें से नंबर वन कंपनी है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक आप लोग देख सकते हो समवेयर अराउंड साढ़े पाँच लाख करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि सबसे हाईएस्ट zero promoter holding वाली कंपनी है, नंबर वन कंपनी आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। Then H D F C, then I T C, then Larsen and Toubro, then Delhivery जो जस्ट अभी अभी हम लोग को आईपीओ के थ्रू बाजार में देखने को मिली है। सो इस प्रकार से आप लोग इन चीज़ों को यहाँ पे सेग्रीगेट कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो। सो आशा करता हूँ ये टेक्निक भी आप लोगों को यहाँ पे सीखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो जितनी भी बातें थी कि एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस एंड कैसे चेक करते हैं promoter holding zero के हिसाब से, वो सारी चीज़ें मैंने कवर कर ली है। सो ज़रूर अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना। एंड यहाँ पे smkc करके एक और चैनल है, इसको अगर आपने फॉलो नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर इस चैनल को भी यहाँ पे फॉलो आप चाहो तो कर सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगे जरूर लाइक करना, बाकी दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना ताकि उनको भी इन चीज़ों के बारे में पता चले। एंड फर्स्ट टाइम विजिट किया तो सब्सक्राइब करके भी रख लेना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।